मुलू की अयनले बिस्तापित गर्दे आजबात्र नया कानून लागू। कानून आई के जिन पथान मत्री ओली फंचन कम्जोरी पहे सम्चोदन कालागी तयार छाउ। दीकों पिकासको लक्षे हासिल गना पुर्वाधार्मा साथी ब्रतिसक्षामा लगानी गने सकार्मो तयारी। अंतर आश्वे सहयोग लिएर फएपनी निर्मान गरी छारने अर्था मन्तिक को पनाई। जल विद्धुत को सेर्जी ने उर्जा पन्तिक को खोशना। विद्धपत्ता पाय जस्ते बुडेशकाल मा जमताले बसी बसी प्रतिक फल पाउने। दूसे एक्तिस साखा तथा दूसे बीस एट्यम संजाल रहेको नीजी छेत्र को सबेवन्दा ठूलो बैंक एनाईशी एईजय बैंक प्रस्तूत गर्दशा। सरवादिक उच्च ब्याज तथा थुप्रे आकर्शक्सु विदाहरु सहीत। न्यू प्रेमियम समनते बचत खाता। येस खाता को प्रमुख आकर्शन हदू। सरवादिक उच्च साथ प्रतिसद्याज पाईने। देश्वरी का कुने बनी बैंक को कुने बनी एटियम बाट जत्ते पटक पनी निशूल कर राकम निकाल न सकीने। NTC वा NCL को रु सहे बराबर को रिचाज कार सित्ते मा पाईने। होम बैंकिंको सुविधा सहेत रुप पांच लाग सम्मको दुर्घटना बिमा को सुविधा समित पाईने। यो योजना सिमित अवधी को लागी मात्र लागु हुने छा। NIC Asia बैंक पनी, साथी पनी, राम्रो पनी, हाम्रो पनी NIC Asia नमस्कार, कारोबार समचार मा स्वागत्ष, अब समचार विस्तार मा 165 बर्षक पुरानों मुलुकी अईनला विस्तापित कर दे, आजबट नया कानून लागु भएको छ। 2004 अशो 30 कते जारी भएका, मुलुकी अपरात समचार मुलुकी देवानी समचार समचादले, गता साउन 26 कते पारिद करेको थियो भदव एक गते, अथा सुक्रबार बाट इक कानून हरु लागु भएका छन तेस्ते दुबई समचादा का अरुद दुई कारेविदी कानून फोसजारी क सुर्मा सजाए निधारन तथा कारेणोयन गने अईन रख केही नेपाल समयोजन तथा खारेज गने अईन पनी लागु भएका सन मुलुकी देवानी सम्हिता तथा मुलुकी अपराद सम्हिता लगायत कानून हरु लागु हुने दिन को अवसर मा आयुजित विशेश कारेक्रम मा प्रधानमंत्री केपी सर्मा ओलिले कानून कारेणोयन मा सरकार को प्रतिवद्दता रहेको बतावनु भएयो उखाले आजबाट लागु कानून मा केही कमजोरी भए तेसलै सच्याउन सरकार तयार रहेको बतावनु भएयो यो नयाचीज अईले आयको होई था पतिपाय ब्रंफुल्ण कुरारु चानून मा आगरो गरना चान्चो ब्रंफुल्ण कुरारु का पशाडी कुदी रहनो जरुई चाने नकुदू एथार्थ यहोँ टेसरै स्वाजर ले करें पोगंहें यह ब्रंफुल्ण का फश्यानि प्रधानमंत्री ओलीरे स्थम्रिद्धी का लागी सुसासन रा सुसासन का लागी कानूनी बेवस्ता महत्तो पुर्ण फई को बताऊनु फईयो नया कानून लागु फई संगे नागरिक अईन, गाली बेज़ेती अईन, कोडफी अईन, सार्वजनिक अपराद तथा सजाए अईन, करार अईन लगायेत पंद्र ओर्टा पुराना कानून खारेज भईका चनून नया अईन अनुसार अबक्खाद्दे पदार्थमा मिशाओड गरे, पांच बर्श समक कईद र पचास हजार समक जरिवाना फुने चा। कमसल बस्तुला असल फनी बेचे, तीन बर्श समक कईद हुन सकने बेवस्ता गरियेको च। तेस्ते निर्मान को काम गर्दा निर्धारित मापडण्डवा गुनास्तर को समागरी प्रयक न गर्ने वापडिमान खटी बडी पार्नेलाई दस पर्श समक कईद र एक लाक्स जरिवाना गर्ने बेवस्ता गरियेको च। समितामा फ्वाईकास्तो बेवस्थाको निर्मान बेवसाईले बिरोध करेका छन। सरकार अहिले अबाफ खरकियेको पुर्वादार को चेत्रमा लगानी उल्लेखे रूपमा बढावनु पने निस कर्समा पुगेको हो। राष्ट्रे सबा अंतर्गतको दिगो विकास तता सुसासन समितिको बैठकमा अर्थमांत्री डाक्टर युवराज खतियोडाले सरकार को अबाको प्राथमिकता पुर्वादार मान लगानी बढावने भयको बतावनु पयो। तेसकालागी राष्ट्रे प्रायस संगाई अंतर राष्ट्रे सहयोग जुटावनु पर्ने में जोर दिनु भयो। दिगो पिकास लक्ष्य प्राप्त गरनाला जती लगानी गरनु परचा त्यसमा अधा बंदा बडी लगानी जन्डए जन्डए पच्पन्ना साठी प्रतिशत लगानी जे आमीले पुर्वादार मा मत्रे गरनु परनी चा। यो किना मने हामीले अगिल्ला 15 वर्ष को समयमा सामाजिक छत्रमा देरे लगानी गर्यूं के उपलब्द एरुपने आसिल भाए अब का तीनर मा हामीले देरे अबाब खड़के अकुर नप्पूब भाए कोजी पुर्वादार छत्र हो चाहे तेव बिदुदोस या पाणि ओष या सड़क ओष या बिजलिोस अथाबा सौरी विकास ओष यी पुर्वादार का छत्र होरुमा चैने हामीले अजा अवायरा रिलत महिले परने परने होंच यह छाट्र वहरमँ थप लगानी गरन परने हुँना अले। प्रयास को आति रेकत अंध्राष्टे सहाइक पनी जुटावनों परनी हुन्छा। दो हो आति रेकत अंध्राष्टे सहाइक पनी मौश्टे सहाइक आति और मैंश्यू। यो जना कथी कारेन हुँछ। यो जना आयोग का उपादक से प्राडा पुस्प करेले दिगो विकास का लक्से हासिल गरना आर्थिक बृद्धी गरने तर्फ ध्यान दिनू परने बताउनू भयो। यो जना कथी कारेन दिनू परने तर्फ ध्यान दिनू परने बताउन देया हाईको छ। हाल नेपाले तीरन बाकी सार्वजनिक रिन आठ खर्व त्रिचालिस अर्व रुपया छ। यो रिन्रकम कूल गाहस्त उत्पादन को 28 प्रति सतो। किना सवेले जिवन बीमा नेपाल लाइफ में कराऊंचन। बचत पनी जिवन बीमा पनी नेपाल लाइफ किना की जिवन अमुले छा। उर्जा जलस्रो तथा सीचाय मंत्री बर्षमान पुनले छपणन लाख खर्धूरी नेपाली लाइ मालिक बनावने गरी आकर्षक जल विद्दुद आयोजाना को निर्मान गरीने बताउनु भयको छ। नेपाल विद्दुद प्राधिकरन को तेति सब भार्षी कोचप को अवसर मा सुक्रबार राजधानी मा आयोजीत कारेक्रम मा मंत्री पुनले प्राधिकरन को अगुआई मा हरेक नेपाली को लगानी सुनी सीथ हुने गरी आयोजाना निर्मान होने बताउनु भयो बिगत मा वन्शुन राजनितिक प्रभावर दबाब मा गलत आयोजाना चनोट गरदा प्रादिकरन बनावने आयोजाना को लागत दोबबर तेबबर फई को बताव दै उहाले अब तेस्तो नहुने बतावनु भयो कि अध्यान बनावने प्राइकरतिक रोड एस वात सभई जन्ता हरे घर चपन्न लाख जेता अंशार अवेले साचीकटन बनेंचे चपन्न लाख को भरद परिवारत माँ हाम्र पिद्रुट्ट्ट्ट्व सेर कुनु पट तेपनी रामुरा आया जनारू नाखमुलक आएजनार को तुम्न पार्छा राम्रा आएजनारू एक पटक सरकार्वी संस्थानार को नेत्युक्तोमा निर्मान गरों 50% सरकार को पचास परसेंट जन्ताप चाई लगानी रहने गरिछा यहला निर्मान गरों अभियान शुरुगरिका चांँ प्राइली सेफिल्ए एक पंडरों 20 करोट मपनाऊ चांँ आमरा 50 साथी सथ 25 करोट कीना पुक्षन एक मेरा आटक कीना पुक्षन उन्ना कई राद नेती प्रवाद चाँ कई आक हमरा चाई राद की दवाद चाई निर्मान चाई वहलाई वेवसाय को ने स्वचे का चेना प्रादी करणर नीजी शेत्रले आयो जनाको बिद्दूत को जडित छे मता बराबर वही सकेको उल्लेक करदाई मंत्री पुनले प्रादी करण ले आफनो कारे सेली मा परिवर्टन गरी प्रतिस्फदी बन्नू पनेमा जोर दिनु फभयो तेस्ते कारे कारे निदेशा कुल्मान घिसिंगले प्रादी करण को बार्सिक प्रतिबेदन पेश कर दे आर्थिक बर्षा सस्ता एक अर्व एक करो रूपाया खुद नाफा आर्जन गरना सफल भईको बताऊनु भईयो लोड सेडिंग अंते पची नियमित बिद्धूत आपूर्तिमा प्रणाली संचार को सुधार इस्तरन नती नवय सम्म के समय अजे समस्याओने उँहाले बताऊनु भईयो लामो समय पची गतबसर सुधिपस्शीम छेत्रमा निर्वाना दिन 30 मेगावर्खो शमीरिया जर्वितुत आएजना संचारन मा आएको छ़़़ बने बिविन्न प्रसारन लाइन तथा सब्स्टेशन देमाना आएजना अरुसमें संपन्ना भईका छनु लोडशेडिंग अम्त्या पस्चा बिदुत प्रादिकरम साम्मी नियमित अरपर्दो गोनस्तरिय और सुरचित बिदुत आपूर्टि गर्णु पमे ठुल चुनम अरुसमे प्रणान प्रसारन तथा बिदुत प्रणाली मा गरिने सुराद, स्तरुनु ति एवम अन्य प्रादिकारम गोने समय समय प्रादिकरम आएजना अवरोद्लि विदुत को नियमित आपूर्दीमा समश्या होने गरे को छओ प्रादीकरन ले यो बर्षा 68 अर्बार रुपया मुनाफा गरेको छा यो अगिलो आर्थिक बर्षा को फंदा करीब 17 प्रतिसात ले बड़ी हो राश्ट्रिय प्रसारन लाइन मा करीब 17 प्रतिसात नागरीक जोडियेको प्रादीकरन को दावी छा आउदो बर्षा 600 मेगाओर बिद्धूत राश्ट्रिय प्रसारन मा थपिने प्रादीकरन ले जनाएको छा यो साता नेपाल स्टक एक्सेंज मा एक अर्बा 43 करोर रुपया बराबर को सेयर कारबार भईको छा यो साता 85 कमपनी हरु को कारबार भईको छा जस अनुसार 25520 कारबार भाट 45 लाग 2450 किता सेयर हरु खरिद विक्रिफाय का चन कारबार रकम गता साता को फंदा 56.1010 प्रतिसत बड़ी हो गता साता 181 कमपनी हरु को कारबार भईको छियो 12370 कारबार भाट 91 करोर 87 लाग 32,000 रुपया बराबर को 36,64,840 किता सेयर खरिद विक्रिफाय को छियो एस साता कारबार रकम का आधार मा 7,64,000,000 रुपया को कारबार गर दे नेपाल Life Insurance Company Limited अगर स्थान मा रहो तिस्ते कारबार भईको सेयर संख्या का आधार मा 1,75,000 किता सेयर कारबार गर दे मेगा बैंक लिमिटेट अगर स्थान मा रहो फने कारबार संख्या का आधार मा 1,265,000 रुपया को आधार मा आरंब माइक्रोफाइनांस बिते सस्ता लिमिटेड अगर स्थान मा रहो छो एस साता नेपाल स्टक एक्सेंज को कारबार कक्छे नियमीत कारबार का लागी 5 दिन खुला रहो रिनपत्र तर्फ यो साता पनी सस्तागत तथा सरकारी रिनपत्र हरुको कुने कारबार फएना कारबार समचार मा अब सुन्चादी र तरकारी को थोक मुले तथा विदेशी बिनिमे दर्समंदी जानकारी कारबार मा आ विर्समंद 알았어 कारबगया कार अविदेश तर्फ निदा सर J dawn इंड कार और है कारबार मा अबस Ready S inclusion झाल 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 बिदा हुनो अगी अईले समा का प्रमुख समाचार फेर एक पटव बुलुकी अईनलाई बिस्तापित गरदे आजबार्टर नया कानून लागू। कानून आएके दिन पधान मत्री ओली पन्चन कमजोरी पहे सम्चोदन का लागी तयार छौू। बिगों पिकास्को लक्षे हासिल गना पुर्वाधार्मा साथी ब्रति सक्षमा लगानी गने सकार को तयारी। अंतर राष्ट्रुए सहयोगली एरफ है पनी निर्मान गरी छार ने अर्ठा मन्ति कप बनाई। रच्छपणना लाग घर धूरी लाई जल्विद्धूत को स्टेर दीने उल्जा मन्तिर को भोशना। विद्ध वत्ता पाई जस्ते बुडेश कालमा जमताले बसी बसी प्रति पल पाउने। कारुबार समचार सक्यों। हमिला बिदा दिन होस। नमस्ते। । स्टेर ओार और स्टेरSt बहुन स्टेर विद्धोर लाद